यह हमारा BSC 2nd year और 3rd Sam की 3rd unit है यह 2nd paper की optics 1 जिसका नाम है और इसमें जो हमारा main है वो interference है इस unit का नाम और इसमें आप इसका 1st lecture है हमारा यह इस optics 1 जो paper है second paper और unit 3 का इसमें हम आज cover करेंगे interference क्या है और यह किस तरह से generate होता है जिसके दो पार्ट है constructive interference and destructive interference और इसकी conditions क्या है कि किन condition पे यह हमारा interference बनता है क्या क्या conditions होनी चाहिए interference के लिए and type of interference कि basically यह कितने type का interference है तो चलते हैं हम अपने first slide second slide की तरफ यह interference जैसे नाम सही clear है कि आप interference का bifurcate कर लो interfere करना समझे एक तरह से यानि जब भी किनी दो चीजों का बीच में इसको interfere कर रहे हैं किसी के दूसरे के काम में interfere कर रहे हैं तो वो interference से आप इसको relate करके और इसकी definition को याद रख सकते हैं कि interference क्या है interference is a phenomena in which एक process है जिसमें two waves superposed to form a resultant wave यानि जिसमें दो waves अलग-अलग different amplitudes हो सकते हैं और लेकिन उनका जो wavelength है वो same wavelength होनी चाहिए इस तरह से दो waves का हम interfere अकर हम उनको करते हैं same source की भी हो सकती है और तो resultant wave जो बनेगी वो overall उसका amplitude है वो बड़ा भी हो सकता है चोटा भी हो सकता है और same amplitude भी हो सकता है ठीक है उन दोनों को मिला करके जो wave नहीं wave बनेगी उस wave को हम बोलेंगे कि यह waves का interference हो रहा है ठीक है और उसके पात जो generated wave होगी वो हमारी resultant wave होगी इसको understand करने के लिए हमारे पास following is the explanation how the light wave interference वी दीचेदर कि दो light wave हैं वो एक दूसरे से किस तरह से interfere करकी है इसको detail में समझने के लिए यह हमारे पास दो तरह के interference है एक constructive interference है और दूसरा है destructive interference है constructive interference and destructive interference अब इनको समझेंगे next slide में constructive interference एक बड़ समझने के लिए इमेज देखो मान लीजिए हमारे पास ये कोई एक wave है wave 1 और second वाली मान लीजिए हमारी wave 2 है और ये constructive interference कब कहा जाएगा ध्यान सो सुनने वाली बात है जब ये एक wave है ये इसका उपर वाला जो point है ये crust है और नीचे वाला ये आप लोग बहुत basic waves के बारे में और सभी लोग जानते भी होंगे इसके बारे में ये कोई second wave है इसका भी ये crust है इसका ये crust है और ये second दोनों wave का ये ट्रफ है और ये ट्रफ है constructive interference जब होगा कि एक wave का crust और दूसरी wave का crust एक state यही parallel होगे दोनों एक दूसरे के ठीक है तो ये जब ये दोनों आपस में wave interfere करेंगी यानि मिलेंगी तो ये क्या होगा एक amplitude इसका बढ़ जाएगा ऐसा केबल तब ही होगा जब आपका crust दोनों waves का एक सेम पॉइंट पर होगा और ट्रफ दोनों का सेम पॉइंट पर होगा तो दोनों मिला करके ये एक हाई amplitude वेव बन जाएगी इस तरह ऐसे कि यह हमारा constructive interference example है अब इसको सम रिटन में यह नोट्स आपको नोट कर ले ना यह सब आपको पेपर में लिखना पड़ाएगा मैं पीडिय भी भेज़ दूम आप लोगों को एक लास की अब constructive interference को लिख करके आप लोग कैसे हाएंगे कंसिडर ए वेव ऑफ लाइट वेव और कंसिडर ए पेर ऑफ लाइट वेव फॉम सेम सोस्स देट आर ट्रैवलिंग इन सेम मीडियम सेम डारेक्शिन विग एंड एंड देयर वाइब्रेसंस आर पहलें तू इच अदर यानि इंडिय वाइब्रेसंस है वो पैरलल है एक आपका बने चुर्ण वेव नहीं करेंगी और करेंगी तो फ़ोरों कंस्ट्रेक्टिव इंट्रफरेंस नहीं माना जायगा आपकी अब किया लेकिंगे एक पॉइंट वेव दा क्रेस्ट अफ वन वेव वाब्स ऊबर दा क्रस्ट ऊफ अफ अननधर वेव यानि एक वेव अब अब करता है यानि वो सेम पॉइंट पर हैं तो और या ट्रफ ओफ वन वेव फॉल्स ओवर दा अधर वेव तो यानि एक वेव का ट्रफ दूसरी वेव के ट्रफ के पहलल होगा तो वो कैसा इंट्रफरेंस माना जाएगा, constructive interference माना जाएगा, the resultant amplitude of the resulting wave will be the sum of two individual wave amplitude, यानि इन दोनों waves के मिला करके जो amplitude बनेगा, वो हमारा और जो wave बनेगी, वो हमारी constructive wave होगी, जैसा कि फिगर बन में दिखाया है, such additive interference is called constructive interference, यानि इन दोनों waves जब हमारी add होकर के जो wave बनेगी, उसको क् रहेंगे, constructive interference, जिसको नहीं समझाता है, detail में पूछना है, तो वो भी class के बाद, mute करके पूछ सकते हैं, हम बढ़ते हैं, next slide के लिए, यह destructive interference, destructive जैसे नाम से पता लगता है, destroy करने से शुरू है, destroy words से आप इसको याद रख सकते हैं, destructive interference क्या है, यह इसका reverse है, constructive का, इसको आप देखेंगे, कि एक wave का आपका crust और दूसरे का trough, एक दूसरे के सामने है, यानि जब यह दोनों waves और अगर same amplitude की होंगी और एक दूसरे से मिलेगी, तो इनका जो resultant होगा, वो zero हो जाएगा, यानि एक दूसरे के amplitude, एक wave का amplitude, दूसरे wave के amplitude को cancel out कर देगा, और यह क्या बोला जाएगा, destructive interference बोला, लिखने के लिए आप देखेंगे, at point where the crust of one wave falls over the trough of the another wave, और trough of one wave falls over the crust of the other wave, यानि एक wave का crust दूसरे wave के trough के fall कर रहे हैं, पहला नहीं जूसरे के, तो वो क्या बोला जाएगा, destructive interference बोला जाएगा, the resultant amplitude of the resulting wave will be subtracted of two individual wave amplitude, यानि एक wave के amplitude मैसे, दूसरे wave का amplitude माइनस कर दिये जाएगा, ऐसा तब ही होगा, जब उन दोनों का crust और trough एग दूसरे के opposite में होंगे, और ऐसा किसमें, हमारा figure 2 में, ऐसा हमारा दिखाया गया है, such additive interference is called destructive interference, यानि इन दोनों के जो ये interference है, इनको add करने के बाद जो interference बनेगा, उसको क्या बोलेगा, destructive interference, य जो नाम से किलियर होगी है, लेकिन important है ये, paper के point of view से आप नहीं क्या सकते है, लेकिन वैसे important है कि आपको पता होना चाहिए, कि interference क्या है, तब ही हम आगे type of interference ये सब चीज़ां कर पाएंगे, next slide है हमारा, condition of interference, कि interference की क्या condition है, कि interference कब होगा, तो इसमें है, the condition for the interference of light arrives under, first, in interference, the source of light should be monochromatic, यानि जो light है, वो monochromatic source की होनी चाहिए, monochromatic source का मतलब क्या है, they should be of a single wavelength, यानि उनकी single wavelength होनी चाहिए, second है, here, wave should be of the same frequency, कि wave की same frequency होनी चाहिए, यानि एक definite time period के बाद, वो अपने wavelength भी same होनी चाहिए, और frequency भी same होनी चाहिए, direction of the wave should also be the same, यानि दोनों waves की direction भी same direction होनी चाहिए, और next point है, the source of the wave must be coherent, कि wave का source है, वो coherent source होना चाहिए, और coherent source का मतलब क्या है, which means they emit identical wave through a constant phase difference, यानि वो दोनों एक constant phase difference create करनी चाहिए, दोनों waves जो है, तो यह आपके paper के point of view is important है, पीछे तो 2017 में और I think 15 या, पीछे भी एक दो बर paper में आया होगा है, तो next है हमारा type of interference, basically interference दो type का है, interference can be divided into the colon two types, first है interference by division of wave front and second है interference by division of amplitude, दोनों को आप देखेंगे, आपके third sem के सलेवस में तो फिलाहल division of wave front ही है, और definition इसकी भी बता देगे, लेकिन fourth sem में आपका आएगा division of amplitude, तो उसके अलग-अलग parts हैं, वो second, fourth sem में पुछे जाएगे आपसे, तो interference by division of wave front, जैसे अब आप देखेंगे कि जो interference है, division of wave front पर depend है, यह amplitude पर depend है, बस यह दोनों type हैं इसके, अब हम इसको सीखते है, interference by division of wave front, interference by division of wave front क्या है, इसको समझो, तो in this class, wave front is divided into two parts, wave front कितने parts में डिवाइड है, दो parts में किसे डिवाइड होता है, यह reflection से भी डिवाइड हो सकता है, और reflection से भी डिवाइड हो सकता है, यह division of wave front ही है, यह wave front का division किन दो चीख से हो सकता है, या तो reflection से हो सकता है, इसको समझे ज़रा, यानि यह दोनों वेफ्रेंट से एक पार्ट से से अप्टेंड होते हैं, त्रेवल अनिकोल दिस्टेंस, यानि तोनों अनिकोल डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं और एक स्क्रीन पर जाकर के जमा होते हैं, डिटेल में देवाब हम पढ़ेंगे यह फ्रेशनल्स वाइप्रिजन से कैसे वेफ्रंड दिवाइड होता है, या फ्रेशनल्स मिरर से कैसे होता है, या लाइड मिरर से होता है, यह तीन इंपोर्टेंट टोपीक है जो आपकी इसको समझो, इन इसको समझो, इन इस एंप्लिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट either by partial reflection partial reflection से different parts divided beam travels different path and interface different path travel or different interface two parts obtained from the same wavefront then travels unequal distance bending nice affairs travel करेंगे and reunits at small angle on the screen to produce interference और ये small angle पर screen पर reunits अलग अलग points पर जमा हो जाएगे the interference in thin film इसके example हमारे thin film Newton ring Michelson interferometer are the examples of two beam interference ये हमारे two beam interference के examples that's all आजगी class हमारी यहीं तक है